सब्सक्राइब कीजिए the perfect classes channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
And the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर 23 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। class 8 की worksheet है, सब्जेक्ट है mathematics, 15 DECEMBER 2020 की worksheet है। और स्टार्ट करते हैं worksheet. टॉपिक है बच्चों observation of patterns in square numbers, वर्ग संख्याओं में पैटर्न का निरीक्षण। तो हम स्टार्ट कर लेते हैं worksheet. देखिए, mister Prasad is a mathematics teacher of class 8 in government school. Mister Prasad जो हैं वो सरकारी स्कूल में आठवीं कक्षा के गणित के अध्यापक हैं। He has developed a beautiful mathematical gardens. उन्होंने गणितीय पार्क बनाया। One day he planned a visit to mathematical garden with his student of class 8th. एक दिन, अ, कक्षा आठवीं के सभी छात्रों को वो इस गणितीय पार्क में लेकर गए। During their visit to the garden, students saw a board on which pyramid of number was written. और इस पार्क में जब, अ, घूमने के लिए गए बच्चे तो उसमें से एक बच्चा राम का ध्यान एक बोर्ड पर गया जिस पर संख्या का पिरामिड बना हुआ था। तो ये देखिए बच्चों, find patterns in pyramid of number, संख्या पिरामिड में पैटर्न को खोजिए। कौन सा पैटर्न आपको नज़र आ रहा है इन संख्याओं में? ठीक है, तो देखिए हम यहाँ पर एक लिख कर बता देते हैं। देखिए कौन सा पैटर्न नज़र आ रहा है यहाँ। देखिए ऊपर 4 टाइम्स 9 है तो हमने यहाँ पर 5 टाइम्स 9 लिख लिया, 8 लिख दीजिए। यहाँ 4 टाइम्स 0 है तो हम यहाँ लिख देंगे 5 टाइम्स। ये, ये पैटर्न नज़र आ रहा है हमें। ठीक है, ये कैसे नज़र आया? देखिए ऊपर से जैसे बढ़ता आ रहा है, यहाँ 2 टाइम्स 9 था, यहाँ 3 टाइम्स हुआ, यहाँ 4 टाइम्स, तो हमने यहाँ 5 टाइम्स कर दिया। फिर यहाँ 8 तो सब जगह सेम ही आ रहा है, यहाँ 2 टाइम्स 0, यहाँ 3 टाइम्स, यहाँ 4 टाइम्स, तो हमने यहाँ 5 टाइम्स कर दी। 1 हम ऐसे ही लिख देंगे, जैसे 8 में चेंज नहीं हुआ, 1 में भी नहीं हुआ, सेम पैटर्न आ गया ऊपर वाला। अब आगे देखते हैं बच्चों, आगे देखिए Ram and Shyam observe the number of observe the number pyramid in different ways. Do you observe the pyramid with new idea? You can discuss the same with your friends and mathematics teacher. तो देखिए राम और श्याम का संख्या पिरामिड के निरीक्षण करने का तरीका अलग-अलग है। क्या आप किसी और नए तरीके से पिरामिड का निरीक्षण करेंगे? अपने दोस्त तथा गणित के शिक्षक से इस पर चर्चा कीजिए।
तो राम का ऑब्जर्वेशन क्या है पहले वो देख लेते हैं। तो देखिए बच्चों, राम का क्या ऑब्जर्वेशन है, राम का ऑब्जर्वेशन हम पढ़ेंगे। Ram look the number pyramid carefully. ठीक है, राम ने ये नंबर पिरामिड को ध्यानपूर्वक देखा। He found a pattern in the pyramid after a lot of thinking. और उसने बहुत सोचने के बाद इस संख्या पिरामिड में एक पैटर्न को खोजा। First he thought about the top of number pyramid that is 81 and second row of the pyramid is 9801। और सबसे पहले, सबसे पहले तो उसने इक्यासी बार में सोचा जो कि संख्या पिरामिड में सबसे ऊपर है। और he observe that 9 is written in the left, in the left of 81 and put 0 between 8 and 1 in the second row of the pyramid. तथा उसके बाद उसने 9801 के बारे में सोचा जो संख्या पिरामिड की दूसरी पंक्ति में, और उसके बाद फिर गहराई से निरीक्षण किया और देखा कि दूसरी पंक्ति इक्यासी के बाईं ओर 9 लिखा है। ठीक है। Then he observe second and third row of the number pyramid. He found that 9 is written in left of 9801 and put one more 0 between 8 and 1 in the third row of pyramid and so on. तथा 8 और 1 के बीच में 0 लिखा है। उसके बाद उसने दूसरी और तीसरी पंक्ति का निरीक्षण किया और देखा कि इस पंक्ति में 9801 के बाईं ओर 9 लिखा है तथा 8 तथा 1 के बीच में 0 लिखा है। इसी प्रकार ये क्रम चलता रहता है। ठीक है, अब ये देखिए, अब यहाँ पर श्याम को ऑब्जर्वेशन दिया हुआ है, श्याम द्वारा निरीक्षण। At the same time another student Shyam also observe the pyramid and his observation is. इसी समय एक दूसरा छात्र श्याम ने भी इस पिरामिड का निरीक्षण किया इस प्रकार कि 9 के स्क्वायर 81, 99 का इतना, तो फिर 999 का इतना, फिर 4 टाइम्स 9 का स्क्वायर इतना, फिर इसका इतना। तो बच्चे वाला निरीक्षण हमें सही लगा, ठीक है, मुझे तो सही लगा एक्चुअली जो मैं बताना चाह रही हूँ। What did you observe, आपने क्या देखा, प्लीज़ राइट। तो आप यही वाला सेम जो ये ऑब्जर्वेशन है शाम वाला वो आप यहाँ लिख देंगे। ठीक है, अब आगे देखिए आप, observe the pattern in square numbers and write your observation in given box. इस वर्ग संख्या में पैटर्न को देखें तथा बॉक्स में अपना निरीक्षण लिखें। तो देखिए जैसे यहाँ 1 का स्क्वायर 1, 11 का स्क्वायर 121, वन हंड्रेड इलेवन का one two three two one, ये देखिए एक पैटर्न के थ्रू बच्चों यहाँ वन टाइम्स वन है, जैसे ये बढ़ रहा है ऐसे ही यहाँ भी चेंजेस होते जा रहे हैं सेम। ठीक है, यहाँ हमारा ऑब्जर्वेशन ये भी आप सेम यहाँ लिख देना। कंप्लीट करना है हमें इस पैटर्न को, वो हम देख लेते हैं हमें कैसे कंप्लीट करना है बच्चों। देखिए अब इस पैटर्न में आपको कुछ चीज़ देखने के लिए यहाँ मिल रही होगी। यहाँ दो वन थे, इनके बीच में एक ज़ीरो आ गया, यहाँ दो ज़ीरो आ गई, यहाँ तीन ज़ीरो आ गई, तो यहाँ चार ज़ीरो आ गई। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर भी ऐसी है सेम, यहाँ पर भी पैटर्न में कुछ चेंज होगा, यहाँ दोनों तरफ वन है, ठीक है, और दो इन दोनों वन के इस दो के इधर उधर दाएं बाएं ज़ीरो आ गई एक एक। अब यहाँ वन सेम रहा, इस दो के इधर उधर दो दो ज़ीरो आ गई। अब सेम यहाँ होगा, एक एक सेम रहेगा, दो के इधर उधर तीन तीन ज़ीरो आ गई। फिर नीचे भी यही रहेगा, एक सेम रहेगा दोनों तरफ और दो के इधर और इधर चार चार ज़ीरो आ गई। ठीक है, सेम पैटर्न हमने जैसा हमने ऊपर से पैटर्न देखा ऐसे हमने नीचे लिख दिया। अब हमें ये वाला पैटर्न भी कंप्लीट करना है। कंप्लीट द पैटर्न, पैटर्न को पूरा कीजिए। ठीक है बच्चों, अब देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कैसे बढ़ रहा है ये one zero one zero one zero one, one zero one zero one zero one, ऐसे हम बढ़ा देंगे one zero one zero one zero one zero one. और यहाँ पर कैसे करेंगे हम, देखिए यहाँ पर कैसे किया है, वन वन दोनों तरफ वन लिखा, फिर ज़ीरो ज़ीरो हमने भी ज़ीरो ज़ीरो लिखा, फिर टू टू, फिर हमने भी, फिर ज़ीरो ज़ीरो, फिर ज़ीरो ज़ीरो, फिर थ्री थ्री, ठीक है, दोनों साइड से बराबर इक्वल लेके चलना है, फिर ज़ीरो ज़ीरो, फिर फोर। तो ये थर्टीन है, इसमें एक स्पेस कम दिया हुआ था, ये थर्टीन आएंगे बच्चों, ये आप ऐसे कर लेना। ठीक है, तो आपने ये पैटर्न कंप्लीट कर दिया। अब हमें क्वेश्चन आंसर करने हैं। Observe the following and observe the pattern, then write next three steps. हमें इसे कंप्लीट करना है। देखिए आप सेवन के स्क्वायर निकाल लीजिए, फोर्टी नाइन होता है, इसका भी स्क्वायर निकाल लेंगे, ऐसे ही इसका निकाल लेंगे, इसका भी निकाल लेंगे। ठीक है, दो तक तो हमें मल्टीप्लाई करनी है। अब हम देखते हैं करके तो आपको पता चल जाएगा। देखिए बच्चों, सेवन का निकाल लिया हमने, ठीक है, फोर्टी नाइन आ गया, इसको भी सिक्सटी सेवन से सिक्सटी सेवन को मल्टीप्लाई करें, ठीक है, दो रो तक तो आपको ये निकालना है, ठीक है, दो स्टेप तक, फिर इसका इसका करा। अब आपको एक स्टेप बनता हुआ दिख रहा है, नाइन में यहाँ कोई चेंजेस नहीं हुआ तो यहाँ भी नहीं होगा। फोर जो यहाँ थे यहाँ टू टाइम्स फोर हो गए और यहाँ वन टाइम एट हो गया। अब हम आगे जो करेंगे बच्चों इसका, यहाँ देखिए यहाँ सिक्स था, उसे हम यहाँ दो बार लिख देंगे, तो यहाँ जो फोर दो टू टाइम्स था, यहाँ थ्री टाइम्स हो गया, एट वन टाइम्स था, यहाँ टू टाइम्स हो गया। बस यही अब पैटर्न बिल्कुल सेम नीचे फॉलो होता जाएगा। यहाँ टू टाइम्स सिक्स थे तो यहाँ थ्री टाइम्स सिक्स हो गए, यहाँ फोर टाइम्स सिक्स हो गए, यहाँ फाइव टाइम्स सिक्स हो गए, यहाँ सिक्स टाइम्स सिक्स हो गए। ठीक है बच्चों, और इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। ऐसे ही यहाँ पर नाइन में कोई चेंजेस नहीं होगा। यहाँ थ्री टाइम्स फोर था, यहाँ फोर टाइम्स हो जाएगा, यहाँ फाइव टाइम्स, यहाँ सिक्स टाइम, यहाँ सेवन टाइम्स। ऐसे यहाँ टू टाइम्स एट था, यहाँ थ्री टाइम्स, यहाँ फोर टाइम्स, यहाँ फाइव टाइम्स, यहाँ सिक्स टाइम्स। ठीक है, ये पैटर्न बन गया। बस अब नेक्स्ट भी ऐसे ही करेंगे। फोर की फोर से मल्टीप्लाई की सिक्सटीन आ गया, थर्टी फोर की थर्टी फोर से की ये आ गया। अब एक पैटर्न बन गया हमारे पास। अब यहाँ पर इस पैटर्न में तो हम क्या करेंगे, फोर स्क्वायर को तो ऐसे ही रहने देंगे। ठीक है, सेम ऐसे ही लिखते चले जाएंगे नीचे तक। यहाँ वन टाइम थ्री है, यहाँ टू टाइम्स कर देंगे, यहाँ थ्री टाइम्स, यहाँ फोर टाइम्स लिख देंगे, यहाँ फाइव टाइम्स लिख देंगे, यहाँ सिक्स टाइम्स थ्री लिख देंगे। और यहाँ पर वन टू टाइम्स है, यहाँ थ्री टाइम्स कर देंगे, यहाँ फोर टाइम्स कर देंगे, यहाँ फाइव टाइम्स, यहाँ सिक्स टाइम्स, यहाँ सेवन टाइम्स। यहाँ टू टाइम्स फाइव है तो यहाँ थ्री टाइम्स कर देंगे, यहाँ फोर टाइम्स, यहाँ फाइव टाइम्स, यहाँ सिक्स टाइम्स। ठीक है बच्चों, तो ये हमारी worksheet हो गई सॉल्व। ऐसे ही हमें ये पैटर्न फॉलो करना है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.